दोस्तों 11 दिन के लिए ये काढ़ा बनाकर पी लीजिए। अगर आपके शरीर में भी नसों में ब्लॉकेज आ चुकी है, बुरा कोलेस्ट्रॉल बॉडी में बढ़ता है, या आपका भी बीपी नॉर्मल से ज़्यादा रहता है, या आपको भी गठिया की समस्या हो चुकी है, घुटनों में जोड़ों में दर्द होता है, यानी कि वात के रोग हो चुके हैं, दिल से संबंधित समस्याएं हो चुकी हैं और आप इसे पूरी तरह से ठीक करना चाहते हैं, तो ये काढ़े का सेवन आपने ज़रूर करना है। 10 से 11 दिन करने से आपको इतने अच्छे रिजल्ट मिल जाएंगे और अगर आपने इसका सेवन एक महीने के करीब कर लिया तो ये सभी तकलीफ़ें आप बिना दवाई के आप ठीक कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपको एक छोटी सी जानकारी दे दूं कि अगर आप बहुत मोटे हैं और अपने आइडियल वेट पर आना चाहते हैं या बहुत पतले हैं, अपने वजन को बढ़ाना चाहते हैं, तो स्क्रीन पर एक नंबर दिखाई दे रहा है, उसके व्हाट्सएप पर आप मुझे येस लिखकर ज़रूर भेजिएगा। मैं हूं Divya Sharma Dhawan और आज आपको बताने वाली हूं बुरे कोलेस्ट्रॉल को बाहर करने के लिए, गठिया की समस्या को दूर करने के लिए, डायबिटीज़ को क्योर करने के लिए, बीपी को नॉर्मल करने के लिए कौन सा काढ़ा बहुत ही फायदेमंद है। ये एक ऐसा मसाला है जिसके द्वारा हम काढ़ा तैयार करेंगे। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको यही बता देती हूँ कि ये मसाला कौन सा है। ये है दोस्तों दालचीनी। इसका इस्तेमाल कितनी मात्रा में करना है, कब करना बहुत फायदेमंद होगा और कब तक इसका इस्तेमाल किया जाए कि आपको पूरे फायदे मिल जाएंगे। मसाला जो है बहुत ही फायदेमंद होता है, इसकी तासीर गर्म होती है। दालचीनी में कई तरह की मेडिसिनल प्रॉपर्टी पाई जाती है। ये हार्ट अटैक से बचा कर रखती है, डायबिटीज़ को कंट्रोल करती है। उस दालचीनी के अंदर कैमेरिन, सेनेमिल और युगनॉल नाम के ऐसे तत्व पाए जाते हैं, ऐसे कंपाउंड पाए जाते हैं जो कि बेहद ही शक्तिशाली एंटी इंफ्लेमेटरी, एंटीऑक्सीडेंट और एंटी डायबिटिक प्रॉपर्टी से भरे हुए हैं। इतना ही नहीं, दालचीनी में पाया जाने वाला पॉलीफिनॉल यौगिक जैसा पॉलीफिनॉल यौगिक ये प्रोटीन को ये हमारे शरीर के अंदर प्रोटीन को रेगुलेट करके शरीर में सूजन को दूर करने का काम करता है। साथ ही ये कंपाउंड शरीर को फ्री रेडिकल्स और ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस से भी बचाने में मदद करता है। दालचीनी के अंदर एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट कंपाउंड होने के कारण अगर कोई गठिया पेशेंट है जिसके जोड़ों में सूजन रहती है, जोड़ों में दर्द रहता है, आटा गूंथते टाइम हाथों में दर्द होता है, कोहनी मोड़ने में तकलीफ आती है, घुटनों में लगातार दर्द रहता है गठिए के कारण, तो उनके लिए रोजाना दालचीनी का काढ़ा पीना बहुत अच्छा है। दालचीनी हमारे बीपी को नॉर्मल करती है, ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर करती है, ये हमारे शरीर में से एलडीएल कोलेस्ट्रॉल को कम करने का काम करती है, ये हमारे पूरे के पूरे हार्ट को हेल्दी रखने का काम करती है। हाई ब्लड प्रेशर हो या फिर बॉडी के अंदर फैट बढ़ चुका हो, हमारी नसों के अंदर फैट बढ़ चुका हो जिसे बुरा कोलेस्ट्रॉल कहा जाता है, उसको भी ये दूर करने का काम करती है। ऐसे में दालचीनी को आप अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें और इसका काढ़ा बनाकर ही सेवन करें। दालचीनी के अंदर फाइबर की अच्छी मात्रा होती है। फाइबर युक्त चीज़ों का सेवन करने से हमारा पेट जो है वो दुरुस्त रहता है।
पेट से जुड़ी समस्याएं नहीं होती। ये हमारे मेटाबॉलिज्म को बढ़ा देती है, जो कि शरीर की फैट को रिड्यूस करता है, वो भी तेजी से हमारे वजन को कंट्रोल में करने का काम करता है। फाइबर जो इसके अंदर पाया जाता है वो हमारे पाचन तंत्र को दुरुस्त करता है, ये पेट को साफ करता है, कब्ज की समस्या को दूर करता है। आप इसे किसी भी तरह के जूस में, स्मूदी में, सब्जी में, रोटी में कैसे भी डालकर सेवन कर सकते हैं। अगर सर्दियों के दिनों में आपको खांसी, जुकाम ये समस्या ज़्यादा रहती है तो आप इसका सेवन शहद के साथ बहुत आराम से कर सकते हैं। दोस्तों, दालचीनी का सेवन अगर आपके घुटनों में लगातार दर्द रहता है, आपके जोड़ों में लगातार दर्द रहता है, तो भी आपने ज़रूर करना है। इसके अलावा अगर आपको ऐसे लगता है कि आप एक डायबिटिक पेशेंट हैं और आपकी दवाई चलते को बहुत साल हो चुके हैं और आप आप थक चुके हैं, सोच रहे हैं कि ये दवाई नहीं लेनी, बस नेचुरल तरीके से ही डायबिटीज़ को क्योर करना है, तो आपने दालचीनी का काढ़ा बनाकर इस्तेमाल करना है। और अगर आपकी नसों में अकड़न रहती है, ब्लड सर्कुलेशन शरीर में प्रॉपर नहीं होता, या फिर आपके हाथ पैरों में सुन्नपन रहता है, नंबनेस का एहसास होता है, जब आप सोते हैं तो आपका हाथ या पैर सो जाते हैं और आपको शेक करना पड़ता है, और कभी-कभी क्या होता है शेक करने के बाद भी हाथ या पैर सोए ही रहते हैं, वो नंबनेस बनी ही रहती है, तो ऐसी कंडीशन के अंदर आपको रोजाना के रोजाना दालचीनी का पानी ज़रूर पीना चाहिए। कैसे बनाना है वो बता देती हूँ। आपने आधा गिलास या पौने गिलास के करीब पानी लेना है और उसे किसी भी बर्तन में डालकर उबलने के लिए रख दीजिए। इसके अंदर आपने एक बटा चार चम्मच जो दालचीनी होती है, स्टिक लेकर आइएगा घर पे, दालचीनी की जो डंडियाँ होती हैं, और इस घर पे इसका पाउडर बना लीजिएगा, बहुत ही आसानी से बन जाता है। दोस्तों, इस पाउडर में से सिर्फ एक बटा चार चम्मच पाउडर ही आपने इस पानी में डालना है और पानी को उबालना है। एक से दो मिनट उबालिएगा, उसके बाद आपने गैस बंद कर देना है। जब आपका ये पानी नॉर्मल टेम्परेचर का हो जाए तो आपने इसे छान कर सिप सिप करके पी लेना है। इतना ज़बरदस्त काढ़ा, इतना ज़बरदस्त ड्रिंक ये तैयार हो गया। इसे अब पाउडर को आप बनाकर रख सकते हैं, दालचीनी वाले पाउडर को, इससे आपका समय बच जाएगा। दोस्तों, इसके कोई नुकसान नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आपको फ़ायदे ही मिलेंगे। इसका नुकसान एक परसेंट भी नहीं है और फ़ायदे इसके हंड्रेड परसेंट है। बस ध्यान रखिएगा इसकी मात्रा का। आपने दिन में एक बार ही इसका इस्तेमाल करना है और एक बटा चार चम्मच से ज़्यादा दालचीनी पाउडर का इस्तेमाल आपने नहीं करना। ये जानकारी, ये इन्फॉर्मेशन यहीं तक थी। मैं उम्मीद करती हूँ कि ये जानकारी आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और अगर आपके कोई भी सवाल हो तो आप ज़रूर पूछिए, आपके हर एक सवाल का जवाब ज़रूर दिया जाएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं और आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay healthy, always be happy. Thank you for watching my video. Okay, bye.